एक छूट योजना के तहत 20 परसेंट की छूट देने के बाद भी 10 परसेंट का लाभ हुआ, अंकित मूल्य लागत मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक है, ठीक है। जो एमआरपी है वो एक्चुअल प्राइस से कितने परसेंट अधिक है। अभी मान लो ऐसे करो, सौ रुपये था, ठीक है, सौ रुपये एक्चुअल प्राइस था, ठीक है, उस पर बीस परसेंट का छूट डिस्काउंट दिया, अस्सी रुपये में बेचा गया, इस पर दस परसेंट का लाभ हुआ, ठीक है, इस पर दस परसेंट का लाभ हुआ, या फिर इसको रेशियो से कर लेते हैं ना, अच्छा रहेगा। रेशियो से कैसे करेंगे देखो, एमपी हो गया, ये आपका एसपी हो गया, ये आपका सीपी हो गया। बीस परसेंट का छूट यानी बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे पाँच, पाँच रुपया उसका प्राइस था, इस पर एक रुपया का छूट दिया, यानी कि एमपी यानी कि मार्क प्राइस पाँच था, एक छूट देके कितने में बेचा, चार रुपये में एसपी हो गया आपका। तो देखो यहाँ से पाँच रुपये एमआरपी था, एक रुपया छूट दिया यानी कितना हुआ, चार रुपये में बेचा, फिर भी इसे दस परसेंट का लाभ हुआ। दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे दस, दस रुपया उसका क्रय मूल्य था, इस पर एक रुपया का उससे प्रॉफिट हुआ, यानी कि ग्यारह रुपया इसका एस पी आ गया। तो यहाँ से दस रुपये इसका सी पी था, ग्यारह रुपया एस पी आ गया। अब यहाँ से देखो पचपन चौवालीस हो जाएगा चालीस, कितना रुपया अधिक है भाई, देखो पचपन रुपया एम पी है, मार्क प्राइस है, चालीस रुपया सी पी है, यानी कितना अधिक है पंद्रह, अपॉन में कितना हो जाएगा फिफ्टी फाइव इंटू सौ, सॉरी फोर्टी हो जाएगा, लागत मूल्य से पूछा गया, माफ़ कीजिएगा, फोर्टी अपॉन में सौ, ये कट जाएगा आपका, ये कितने बार में जाएगा, चार तिहाई बारह तीन, चार तिहाई बारह तीन हो गया, आ, और ये चार सत्ते अट्ठाईस यानी कि थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, कितना हो गया thirty seven point five, option number two.